आइए बच्चों, अब हम देखते हैं कि वाणिज्य क्या होता है, यानी कॉमर्स जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं कि वो क्या होता है। जैसे कि आपने अभी तक देखा कि जो उद्योग हैं उनका काम क्या होता है कि उत्पादन करना, जैसे मैंने आपको बताया था। अब इस उत्पादित उत्पाद को उपभोक्ताओं तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है? ये किसका काम होता है? वाणिज्य यानी कॉमर्स का काम होता है। अब वाणिज्य की इस अवधारणा को अगर आप समझें तो ये जो कॉन्सेप्ट है ना बच्चों, ये बहुत वाइडर कॉन्सेप्ट है। वाइडर मतलब विस्तृत है, ठीक है, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट में बहुत सी चीज़ें, बहुत से अन्य जो सेवा उद्योग हैं वो भी सम्मिलित होते हैं। क्योंकि कॉमर्स जो है अगर सेवा उद्योगों का साथ नहीं लेगा तो कॉमर्स आगे बढ़ ही नहीं सकता। तो अगर हम इसे एक सीधी सादी भाषा में कहें कि ये जो कॉन्सेप्ट या ये एक अवधारणा है वो व्यापक या विस्तृत अवधारणा है और इसमें यातायात, बैंकिंग, बीमा, संचार, वेयर हाउसिंग, विज्ञापन, ये सारी जितनी भी व्यवस्था है इन सभी को सम्मिलित किया जाता है। अब हम एक परिभाषा देखते हैं जो डॉक्टर विलियम थॉमस के द्वारा दी गई है। उनके अनुसार वाणिज्य में उन सभी क्रियाओं को सम्मिलित किया जाता है जो माल को बनाने, क्रय करने, विक्रय करने तथा हस्तांतरित करने में संबंधित है। मतलब सीधी सी बात है, इसमें कहा गया है कि वाणिज्य में उन सभी क्रियाओं को यानी सारी एक्टिविटीज़ को इंक्लूड करते हैं जो माल को बनाते हैं, क्रय करते हैं, विक्रय करते हैं, साथ-साथ उनको हस्तांतरित करते हैं। अब एक और परिभाषा देखते हैं। प्रोफेसर मे स्टीफन के अनुसार वाणिज्य उन समस्त प्रक्रियाओं का योग है जिनके द्वारा वस्तुओं के विनिमय में आने वाले व्यक्तियों, स्थान, समय तथा वित्तीय संबंधी बाधाओं को दूर किया जाता है। तो बच्चों, अगर हम इसे निष्कर्ष निकालें तो सीधी सी बात यह होगी कि उद्योगों द्वारा उत्पादित जो वस्तु है उनको क्या करना है, अल्टीमेटली क्या करना है, उनको उपभोक्ताओं तक पहुंचाना है। इस पूरे कार्य के मध्य जो क्रय विक्रय करना आता है, जो उनकी सुरक्षा का ध्यान आता है, उनको यातायात की ज़रूरत है, वो सारी चीज़ें आती हैं, ये सभी चीज़ें इंक्लूड होती हैं और यही क्या कहलाती है, वाणिज्य या कॉमर्स के अंतर्गत आती हैं या वाणिज्य या कॉमर्स कहलाती हैं। अब जैसे हमने वाणिज्य को जाना तो आइए अब हम देखते हैं कि वाणिज्य के अंग क्या हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कंपोनेंट्स ऑफ कॉमर्स यानी वाणिज्य के अंग दो भागों में विभक्त किए गए हैं। पहला भाग है व्यापार और दूसरा भाग है व्यापार की सहायक क्रियाएं। अब अगर हम पहले व्यापार को देखें या व्यापार को समझें तो व्यापार क्या होता है? वस्तुओं या सेवाओं का क्रय विक्रय जो होता है व्यापार में होता है।
और इन व्यापारिक क्रियाओं को जो व्यक्ति करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? व्यापारी कहते हैं। या ये व्यापारी जो इन क्रियाओं को करते हैं इन्हें व्यापारिक कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, जो व्यापार होता है, ये देखिए बच्चों, व्यापार आप देखते हैं कि स्थानीय तौर पर होता है, राज्य स्तर पर होता है, राष्ट्रीय स्तर पर भी होता है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी होता है। व्यापार अगर आप कहें तो आप अगर रोज़मर्रा के जीवन में भी देखें तो अगर एक थोक बाजार विक्रेता से या थोक विक्रेता से हम कह सकते हैं, थोक विक्रेता से अगर कोई फुटकर विक्रेता वस्तुओं को क्रय करके लाता है और थोक विक्रेता उसको देता है तो यह भी एक प्रकार का। तो बच्चों इस तरीके से हमने व्यापार के इस छोटे से कॉन्सेप्ट को जाना है। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और व्यापार को डिटेल में समझते हैं कि व्यापार क्या है। व्यापार अर्थात ट्रेड। जैसे कि आपने व्यापार का अर्थ जाना और अब आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि व्यापार का क्लासिफिकेशन आपको यानी वर्गीकरण आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा। व्यापार यहाँ पे दो भागों में विभक्त हैं, देशी व्यापार और विदेशी व्यापार। देशी व्यापार को भी दो भागों में विभक्त किया गया है, क्षेत्र के आधार पर और दूसरा है क्रय विक्रय के आधार पर। तो क्षेत्र के आधार पर अगर देखें तो क्षेत्र के आधार पर इसे तीन भागों में विभक्त किया गया है, स्थानीय व्यापार, राज्यीय व्यापार और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। और क्रय विक्रय के आधार पर अगर हम देखें तो इन्हें दो भागों में विभक्त किया गया है, थोक व्यापार और फुटकर व्यापार। तो आइए पहले हम इस जो है क्षेत्रीय व्यापार के आधार पर जो वर्गीकरण है उसको देखते हैं कि वह क्या है। तो जैसे कि पहला वर्गीकरण है वो कहता है स्थानीय व्यापार, मतलब इनमें कैसी चीज़ें आएंगी, इनमें वे वस्तुएं आएंगी जो जल्दी खराब हो जाती हैं। तो क्या होगा उसमें स्थानीय रूप से मान लो जिलों से एक ज़िले से दूसरे ज़िले पर कोई वस्तु आ जाए, जैसे कि फल, सब्जियां, जो इस तरह की वस्तुएं होती हैं उनका स्थानीय व्यापार होता है। या मान लीजिए ऐसे प्रोडक्ट भी जिसकी इंडस्ट्री या उद्योग पास में हो तो वहाँ से भी प्रोडक्ट मंगाए जा सकते हैं जो कि लेस कॉस्ट में या कम कीमत पर प्राप्त किए जा सके, तो इसे हम कहते हैं स्थानीय व्यापार। राज्यीय व्यापार हम देख रहे थे, राज्यीय व्यापार के अंतर्गत एक स्टेट के अंदर यानी एक राज्य के अंदर कई जो होते हैं शहर होते हैं। अब इन शहरों के मध्य जो व्यापार होगा ये होगा राज्यीय व्यापार। इसके बाद आता है अंतर्राज्यीय व्यापार। अंतर्राज्यीय व्यापार क्या होता है, एक राज्य से दूसरे अन्य राज्यों के बीच जो व्यापार किया जाता है वो होता है अंतर्राज्यीय व्यापार। मान लीजिए किसी स्टेट में या किसी राज्य में कोई वस्तु अच्छी मिलती है, ठीक है, तो उस वस्तु को दूसरे अन्य राज्यों तक उनको व्यापार करना या उनको पहुंचाना या उनके बीच बिजनेस करना, ये होगा अंतर्राज्यीय व्यापार। तो ये था बच्चों क्षेत्र के आधार पर व्यापार। इसके बाद बात आती है क्रय विक्रय के आधार पर, जो है थोक व्यापार और फुटकर व्यापार। ये जो दोनों शब्द आप देख रहे हैं, ये आप लोगों के लिए बहुत ही जाने पहचाने शब्द हैं। थोक व्यापार इसमें क्या होता है? थोक व्यापार में क्या होता है, जो व्यापारी होता है वो उद्योगों से बहुत बड़ी मात्रा में क्या करता है, उत्पादों को लेता है और उसका स्टॉक करके रखता है। फुटकर व्यापार क्या होता है, इसमें क्या होते हैं, जो फुटकर व्यापारी होते हैं वो थोक व्यापारियों से थोड़ी-थोड़ी मात्रा में उत्पाद को लेते हैं और क्या करते हैं, अपने ग्राहकों को उनके नीड या उनकी जितनी इच्छा होगी उसके अनुसार या उनकी ज़रूरत के अनुसार उन वस्तुओं का उनको विक्रय कर देते हैं। तो ये हुए थोक व्यापारी और ये फुटकर व्यापारी। अब इसके बाद हम आगे चलते हैं, विदेशी व्यापार क्या होता है उसको समझते हैं। विदेशी व्यापार के अंतर्गत अगर हम देखें तो आयात, निर्यात और पुनर्निर्यात यानी इंपोर्ट, एक्सपोर्ट और री एक्सपोर्ट जैसी बातें आती हैं। इसमें क्या होता है, आयात। आयात जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि यदि एक देश दूसरे देश से कोई वस्तु को क्या मंगाता है, कोई वस्तुओं को मंगाता है या उत्पादों को मंगवाता है, तो वहाँ पे आयात होता है यानी इम्पोर्ट उन वस्तुओं को किया जाएगा। अगर हम आयात का एक अच्छा उदाहरण लें तो टीवी, रेफ्रिजरेटर या फिर मोबाइल को बनाने के लिए जो डिफरेंट पार्ट्स यूज़ में आते हैं वो अगर खुद के देश में ना अवेलेबल हों तो वो देश क्या करते हैं, दूसरे देश से उन पार्ट्स को मंगाते हैं, आयात करते हैं और उसको क्या करते हैं, फिर पूरा उसको जोड़ करके एक प्रोडक्ट बनाते हैं। तो ये हो गया एक आयात का उदाहरण। इसी तरह निर्यात का उदाहरण ले तो अगर हम देखें, जैसे भारत एक कृषि प्रधान देश है, यहाँ पे प्रचुर मात्रा में अनाज का उत्पादन होता है, बहुत अच्छे फलों की किस्मों का उत्पादन होता है। तो यहाँ से मसाले, फल, अनाज मतलब गेहूँ, चावल, दालें, ये क्या होते हैं, दूसरे देशों में निर्यात की जाती हैं, इसे बोलते हैं एक्सपोर्ट। अब पुनर्निर्यात की बात करते हैं तो पुनर्निर्यात क्या होता है, एक देश क्या करता है, दूसरे देश से वस्तुओं को क्या करता है, खरीदता है, मतलब आयात करता है, और वो देश क्या करता है, उन दूसरे देशों को वही सामान क्या करता है, निर्यात कर देता है। वह एक बंदरगाह की तरह कार्य करता है दो देशों के मध्य, तो इसे हम कहते हैं पुनः निर्यात। तो बच्चों इस तरीके से हमने देखा विदेशी व्यापार क्या होता है।
अब हम आगे बढ़ते हैं व्यापार की सहायक क्रियाओं की ओर कि व्यापार की सहायक क्रियाएं क्या-क्या हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें कुछ बाधाएं दिखाई गई हैं, हिंडरेंस, और यहाँ पे उसके कुछ समाधान दिखाए गए हैं, मतलब सॉल्यूशंस। पहली बाधा कहती है व्यक्तियों की बाधा यानी मध्यस्थ। अब मध्यस्थ की बात करें तो ये कौन लोग होते हैं? मध्यस्थ ये फुटकर व्यापारी और ये थोक व्यापारी होते हैं जो कि इस व्यापार की बाधा को दूर करते हैं। एक चैनल जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, उद्योग, उसके बाद थोक व्यापारी, फिर उसके बाद दिख रहा है फुटकर व्यापारी और उसके बाद उपभोक्ता। ये जो है एक प्रॉपर चैनल रहता है जिसके माध्यम से व्यापार जो होता है पॉसिबल होता है या व्यापार निश्चित होता है बिना बाधा के। तो मध्यस्थ जो है इसका काम करता है और इस व्यवसाय को चलाने के लिए ये जो थोक व्यापारी और फुटकर व्यापारी होते हैं, ये लोग क्या करते हैं, एक मध्यस्थ का काम करते हैं। अब आती है स्थान की बाधा। इसके अंतर्गत क्या होता है, जब उद्योगों में क्या होता है, प्रोडक्ट्स बन जाते हैं या उत्पाद बन जाते हैं, उसके बाद उनको उनके उपभोक्ता तक किस तरीके से पहुंचाया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे परिवहन एवं संदेश वहन काम आता है। बड़े-बड़े ट्रक्स में आप देखते हैं कि बहुत बड़े-बड़े ट्रक्स में टनों माल भर भर करके जाता है। स्टेट लेवल पे, इंटर स्टेट लेवल पे क्या होते हैं, व्यापार होता है। तो यहाँ पे परिवहन और संदेश वहन जो है वो क्या करते हैं, इस समस्या का समाधान होते हैं। इसके बाद हम तीसरी बाधा की ओर या तीसरे हिंडरेंस की ओर चलते हैं, जिसे कहते हैं समय की बाधा। अब इसमें क्या हुआ कि बहुत बड़ी मात्रा में प्रोडक्शन हो गया, उत्पादन हो गया। अब क्या करें, अब इसको कैसे सुरक्षित रखें, तो वहाँ पे संग्रहण, संग्रहण की बात आती है कि संग्रहित करके या वेयर हाउसेस का यूज़ करके, वेयर हाउसिंग का यूज़ करके हम उन वस्तुओं को लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं और जब ज़रूरत होगी तब उसे दोबारा उस वेयर हाउस से निकाल करके मार्केट में भेज सकते हैं। जो चौथा हिंडरेंस या बाधा है वो है जोखिम की बाधा। इसके अंतर्गत बीमा कंपनियां जो हैं वो एक समाधान की तरह कार्य करती हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल हर चीज़ का बीमा होता है। बीमा क्यों होता है? सुरक्षा के उद्देश्य से होता है कि व्यापार में कोई नुकसान ना हो जाए, अधिक मात्रा में उत्पादन हो गया या बड़ी-बड़ी मशीनें खरीदी या एक प्लांट डाला, तो प्लांट में काम करने वाले व्यक्ति हैं उनका भी इवन इंश्योरेंस होता है। तो ये व्यापार के उद्देश्य से अगर हम देखें तो उत्पादन होने के बाद जो उत्पादित वस्तुएं किसी भी तरह से खराब ना हो जाएं या नष्ट ना हो जाएं, तो उनके लिए बीमा किया जाता है। अगर इन केस वो नष्ट हो जाती हैं तो बीमा कंपनियाँ क्या करती हैं, उस नुकसान की भरपाई करती हैं। ठीक है, तो हम अगले अगर हम बाधा या हिंडरेंस की तरफ चलें तो वित्त की बाधा, जिसे मदद करती है बैंकिंग, या इसका समाधान जो है बैंकिंग के द्वारा किया जाता है। वित्त की बाधा व्यापार के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है? भाई वित्त में किसकी आवश्यकता होती है? फंड की आवश्यकता होती है, यानी धन की आवश्यकता होती है। और धन कैसे प्राप्त होगा? अब सबके पास बहुत सारा कैश तो नहीं होता ना, लोन की आवश्यकता होती है। तो ये कहाँ से मिलेगा? लोन जो होगा या धन जो होगा कहाँ से प्राप्त होगा? अलग-अलग तरह के लोन जो होते हैं बैंक के द्वारा मिलते हैं। डिफरेंट बैंक्स अलग-अलग रेट पे ये लोन्स प्रोवाइड करती है। तो जो वित्त की बाधा है वो दूर होती है बैंकिंग से। हम अंतिम बाधा या हिंडरेंस की ओर चलते हैं। अंतिम बाधा कहती है सूचना की बाधा। अब लोगों तक उत्पाद के बारे में जानकारी किस तरीके से पहुंचाई जाए, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। तभी तो वो उत्पाद जो है लोगों तक पहुंचेगा या लोग उसको खरीदेंगे। तो इसके लिए जो आती है बात विज्ञापन की, और इसका समाधान भी क्या है? विज्ञापन। बच्चों, विज्ञापन को आप बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, क्योंकि विज्ञापन के बिना जैसे आप जानते हैं कि लोग उस प्रोडक्ट को अच्छी तरीके से नहीं जानेंगे। आप रोज़मर्रा के जीवन में ही देख लीजिए, आप अपने टीवी पर, रेडियो पर कितने अलग-अलग तरह के विज्ञापन देखते हैं। ये जो विज्ञापन होते हैं न केवल उत्पादों के लिए होते हैं बल्कि सेवाओं के लिए भी विज्ञापन किए जाते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से आपने देखा कि ये जो व्यापार की बाधाएँ यानी जो बिजनेस के हिंडरेंस थे और उन हिंडरेंस का सॉल्यूशंस यानी समाधान क्या था। ठीक है, अब आइए हम आगे बढ़ते हैं और उद्योग, वाणिज्य और व्यापार में अंतर को देखते हैं।
उद्योग, वाणिज्य एवं व्यापार में अंतर, difference among industry, commerce and trade. आइए हम देखते हैं पहले अंतर का आधार क्रिया यानी एक्टिविटी। उद्योग में देखेंगे तो वस्तुओं तथा सेवाओं का उत्पादन, वाणिज्य में देखेंगे तो वस्तुओं तथा सेवाओं का वितरण, और व्यापार में देखेंगे तो क्रय विक्रय वाली क्रिया होती है। दूसरा अंतर का आधार हम लेते हैं पूंजी की आवश्यकता यानी कैपिटल रिक्वायरमेंट। तो उद्योग में हम देखेंगे तो बड़ी मात्रा में कार्यशील व स्थायी पूंजी की आवश्यकता होती है, और वाणिज्य में देखेंगे तो स्थायी पूंजी की कम और कार्यशील पूंजी की अधिक आवश्यकता होती है। और व्यापार में देखेंगे तो स्थायी पूंजी की कम जरूरत होती है, कार्यशील पूंजी की मात्र व्यापार की प्रकृति पर निर्भर करता है उसकी आवश्यकता। क्षेत्र हम तीसरा अंतर का आधार लेते हैं तो उसके अंतर्गत उद्योग देखते हैं तो इसके अंतर्गत प्राथमिक गौण व सेवा उद्योग सम्मिलित किए जाते हैं। वाणिज्य में देखें तो इसके अंतर्गत व्यापार तथा व्यापार में सहायक क्रियाएँ सम्मिलित की जाती हैं। और व्यापार में हम अगर देखें तो इसके अंतर्गत देशी एवं विदेशी व्यापार सम्मिलित किए जाते हैं। चौथे अंतर का आधार हम उपयोगिता सृजन यानी क्रिएशन ऑफ़ यूटिलिटी लेते हैं। तो उद्योग में देखें तो इसके अंतर्गत रूप उपयोगिता का सृजन होता है। वाणिज्य में देखें तो इसके अंतर्गत स्थान व समय उपयोगिता का सृजन किया जाता है। इसके अतिरिक्त इसमें व्यापार द्वारा पैदा की जाने वाली स्वामित्व उपयोगिता को भी सम्मिलित किया जाता है, क्योंकि व्यापार वाणिज्य का ही अंग है। व्यापार में देखें तो इसके अंतर्गत स्वामित्व उपयोगिता का सृजन क्रय विक्रय के माध्यम से किया जाता है। पांचवा अंतर का आधार जोखिम तत्व यानी रिस्क एलिमेंट लें तो हम उद्योग में सबसे पहले देखते हैं, इसमें सबसे अधिक जोखिम निहित होता है। उसी तरह अगर वाणिज्य में देखें तो वाणिज्य में उद्योग की अपेक्षा कम जोखिम निहित होता है और व्यापार में देखें तो इसमें कम जोखिम निहित होता है। इसके बाद हम अंतिम जो है अंतर का आधार लेते हैं, एक दूसरे पर निर्भरता यानी म्यूचुअल डिपेंडेंसी। तो अगर हम उद्योग में देखें तो वाणिज्य तथा व्यापार दोनों उद्योग पर निर्भर करती है और वाणिज्य में अगर हम देखें तो वाणिज्य व्यापार के बिना संभव नहीं है, क्योंकि व्यापार इसका एक मुख्य अंग है। और व्यापार में अगर हम देखें तो व्यापार के अभाव में वाणिज्य व उद्योग का कोई औचित्य शेष नहीं रह जाता। तो बच्चों, इस तरीके से हमने उद्योग, वाणिज्य एवं व्यापार में अंतर को जाना।
आइए अब हम देखते हैं कि व्यावसायिक जोखिम क्या होता है। जोखिम यानी क्या होता है बच्चों? रिस्क, ठीक है। और अब बिजनेस में रिस्क का क्या असर पड़ता है या उसके कॉन्सेप्ट क्या है? अगर आप देखें तो जो भी अनसर्टेनिटीज़ की बात कर सकते हैं यहाँ पे, यानी अनिश्चितताओं की बात कर सकते हैं, जो बिजनेस में जितनी भी जोखिम आते हैं या जितने भी रिस्क आते हैं वो इन अनिश्चितताओं के माध्यम से या अनिश्चितताओं के कारण से ही आ सकते हैं। अब ये अनिश्चितताओं के कारण क्या हो सकते हैं? ये कुछ भी हो सकते हैं। या तो ऐसा हो सकता है जो आपका उपभोक्ता है या जो टारगेट मार्केट है उसका इंटरेस्ट या उसकी रुचि आपके प्रोडक्ट से हट गई है, या मार्केट में उसी प्रोडक्ट में सेम बहुत सारे आपके कॉम्पिटिटर्स आ गए हैं। कॉम्पिटिटर्स मतलब प्रतिस्पर्धी आ गए हैं। और ये भी हो सकता है कि भूकंप आ गया हो या कोई महामारी आ गई हो, या इसके अलावा मानवीय अगर हम रूप से देखें तो श्रमिकों की हड़ताल हो गई हो। तो हम इस तरीके से कह सकते हैं कि जो व्यावसायिक जोखिम है वो क्या होता है, अनिश्चितताओं के कारण होता है। इससे क्या होता है, व्यवसाय को
क्या होता है, बहुत बड़ी मात्रा में हानि पहुँचती है। अब व्यवसाय में हानि की संभावना को ही क्या हम कहते हैं, व्यावसायिक जोखिम कहते हैं। अब व्यावसायिक जोखिम हमने समझ लिया। आइए अब हम इसकी परिभाषा देखते हैं कि इसकी परिभाषा क्या है। सर व्हील्स ने दिया है, उनके अनुसार जोखिम जो है हानि का संयोग है, यह किसी प्रतिफल घटना से घटित होने की संभावना है। सर हार्डी के अनुसार लागत हानि या क्षति के संबंध में अनिश्चितता को जोखिम कहते हैं। अर्थात कुल मिलाकर अगर हम कहें तो व्यावसायिक जोखिम जो होता है ये जो होता है अनिश्चितताओं के कारण होता है और इसमें व्यवसाय को बड़ी मात्रा में हानि जो है वो पहुंचती है। आइए अब हम देखते हैं कि जो व्यवसायिक जोखिम है उसकी प्रकृति क्या है। लेकिन बच्चों इसको जानने से पहले ये भी हम एक बात आ, मैं चर्चा करना चाहूँगी कि अगर व्यवसाय में जोखिम नहीं होगा तो उससे लाभ प्राप्त करने की चेष्टा या जो मोटिवेशन है वो कैसा कैसे मिलेगा। तो व्यवसाय में व्यवसायी को जोखिम लेना ही पड़ता है। इसमें दोनों ही पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, उसे लाभ भी प्राप्त हो सकता है और उससे हानि भी हो सकती है। तो इसके लिए एक व्यवसायी को मानसिक रूप से तैयार रहना पड़ता है। आइए अब इसे समझने के बाद हम प्रकृति की ओर आगे बढ़ते हैं कि व्यवसाय की प्रकृति क्या है। पहली प्रकृति जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है जोखिम अनिश्चितताओं का परिणाम है। देखिए अब किस किस तरह की अनिश्चितताएं सामने आ सकती हैं। ये मानवीय भी हो सकती हैं, ये व्यावसायिक भी हो सकती हैं, ये प्राकृतिक भी हो सकती हैं। मानवीय कैसे होंगी? अगर श्रमिकों ने भूख हड़ताल कर दी या एक बहुत बड़े ग्रुप ने श्रमिकों के क्या कर दिया, वहाँ पे काम करना छोड़ दिया, तो इस तरीके से मानवीय जो है जोखिम उत्पन्न होते हैं। और अगर हम व्यावसायिक देखें तो जब भी व्यवसाय में क्या होता है, व्यवसाय में कभी बूम आता है, कभी वो नीचे चला जाता है व्यवसाय, तो इस समय क्या होता है, व्यवसाय की गति के बारे में बात कर रही हूँ मैं, जिसमें गति कभी बहुत अच्छी होती है उस समय क्या होता है, प्रॉफिट होता है, लाभ होता है, लेकिन व्यवसाय जैसे ही नीचे जाता है वैसे ही क्या हानि होना शुरू हो जाती है, तो ये व्यावसायिक जोखिम होता है। और उसी तरीके से हम बात करते हैं प्रकृति की, तो क्या होता है, प्राकृतिक रूप से भूकंप आ गया, ठीक है, फिर कहीं पे महामारी आ गई या तूफान आ गया, तो इस तरीके से क्या होता है, अनिश्चितताएं आती हैं और ये जो होता है जोखिम जो होता है इन अनिश्चितताओं का परिणाम होता है। हम दूसरी विशेषता की ओर बढ़ते हैं जो कि कहता है जोखिम व्यवसाय का विभिन्न अंग है।
अब जैसे कि मैंने आपको बताया, व्यवसाय से लाभ प्राप्त करने के लिए ही व्यवसाय जोखिम लेता है, इसीलिए इसे कहा गया है जो जोखिम है वो व्यवसाय का विभिन्न अंग है, क्योंकि पॉसिबिलिटी ऐसी भी होती है कि ये रिस्क लेने के बाद हो सकता है व्यवसायी को अगर जो जोखिम लिया है, उसने जो प्लान किया है, प्लानिंग मतलब जो उसने सोचा है, अगर वो चीज़ उसकी प्रॉपर प्लानिंग के तहत हो गई तो वहाँ पे उसको लाभ प्राप्त होगा। तो ये स्टेटमेंट वहाँ पे सही हो जाता है कि जोखिम व्यवसाय का विभिन्न अंग है। हम तीसरे पॉइंट की ओर चलते हैं जो कि कहता है लाभ जोखिम का प्रतिफल है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि लाभ जो होता है जोखिम का प्रतिफल होता है, क्योंकि अगर प्लानिंग के तहत कार्य चला व्यवसाय के तो वहाँ पे उनको लाभ प्राप्त होगा। फिर जोखिम की मात्रा व्यवसाय के आकार के अनुसार होती है। अगर व्यवसाय बहुत बड़ा होगा तो वहाँ पे बड़ा जोखिम होगा और अगर व्यवसाय छोटा होगा तो वहाँ पे कम जोखिम होगा। कुल मिलाकर के उस व्यवसाय में आपने कितनी लागत लगाई है वो उस पर डिपेंड करता है कि आपने जितनी लागत लगाई है उस हिसाब से आपने जोखिम लिया है। फिर इसके बाद बात आती है कि जोखिम की मात्रा समय के साथ परिवर्तित होती रहती है। अब जोखिम की जो मात्रा है समय के साथ किस तरीके से परिवर्तित होती रहती है, अब समय के साथ कैसे परिवर्तित होगी, वो राजनीतिक अस्थिरता के कारण आतंकवाद आता है या युद्ध की जैसी स्थिति उत्पन्न होती है, तो इन स्थितियों में क्या होता है, ये जो व्यावसायिक जोखिम उत्पन्न होता है। तो बच्चों ये जो पॉइंट्स आपने देखे वो व्यावसायिक जोखिम की प्रकृति के थे और इस तरीके से आपने व्यावसायिक जोखिम को समझा और उसकी प्रकृति को समझा। व्यवसाय की प्रकृति पर जोखिम की मात्रा निर्भर करती है। अब बच्चों इसमें क्या होगा, यदि व्यवसाय की प्रकृति, व्यवसाय की प्रकृति कैसी होनी चाहिए, मान लीजिए आप नमक, आटे, दाल इस तरह का व्यवसाय कर रहे हैं तो इसमें जोखिम कम होगा क्योंकि रोज़मर्रा में यूज़ होने वाली चीज़ें। लेकिन अगर यही आप फैशन की बात करें, कपड़ों के पहनने के तरीके की बात करें, या हम आम जीवन में जैसे मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं अलग-अलग तरीके, तो यहाँ रोज़ हम देखते हैं हर दिन कोई ना कोई चेंजेस आते हैं, कोई ना कोई फीचर आता है, तो यहाँ पे व्यवसाय में चेंजेस आते हैं। तो ये जो हमने स्टेटमेंट पढ़ा कि व्यवसाय की प्रकृति पर जोखिम की मात्रा निर्भर करती है, तो ये यहाँ पे क्या होता है, सिद्ध होता है कि जैसी व्यवसाय की प्रकृति रहेगी उतना ही उसका जोखिम उस पर बना रहेगा।